Hello everyone, welcome to wifistudy which are part of Unacademy group. दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो प्लीज़ पूरी वीडियो को देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करिएगा। मेरी अनअकैडमी पर दोस्तों स्पेशल क्लास होती है दो बजे, आप इसमें भी एनरोल कर सकते हैं। और प्लस जो क्लास होती है वो सुबह मॉर्निंग में एट ए एम पर होती है, तो आप उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस Subscription के सारे बेनिफिट जैसे कि live classes, structure course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको तब मिलते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन करते हैं। कोड यूज करते हैं STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। दोस्तों ट्वेंटी परसेंट का ऑफ आपको मिलता है जब भी आप आ, अभी ज्वाइन करेंगे, मतलब एसएससी कैटेगरी का या फिर रेलवे कैटेगरी का Subscription, तो इसमें आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। कोड यूज करना है आपको STUDY10, ये बेस्ट टाइमिंग होती है ज्वाइन करने के लिए, कम फीस में दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी लाइट फेस्टिवल आप वन सेवेंटी नाइन में ज्वाइन कर सकते हैं, ये बेनिफिट आपको इसमें मिलने वाले हैं। दोस्तों अभी आप एसएससी में आइकॉनिक Subscription ज्वाइन करेंगे तो आपको हार्ड कॉपी मिलेगी नोट्स की, जो कि आपके घर पर ही पहुंच जाएगी। ऑल इंडिया दोस्तों रैंकर बैच, शिखर बैच और target batch, M SSC stenographer batch और complete batch on general studies, ये सभी आप दोस्तों स्टार्ट होने वाले हैं आठ सितंबर से। आप इनमें एनरोल कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं कोड STUDY10 अप्लाई करके, ठीक है। आइकॉनिक Subscription में भी आप लोगों को STUDY10 कोड यूज करना है। आइकॉनिक के फीचर है priority in doubt solving, priority in live classes, बाकी अपडेट ये डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के तहत संघ की वास्तविक कार्यकारी शक्ति कौन रखता है? तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होएगा दोस्तों आपको बताना है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा मंत्री परिषद, यानी कि ऑप्शन थर्ड आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ये आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा की स्थिति जब वह पृथ्वी से सबसे अधिक दूरी पर होता है, इसे निम्न के रूप में जाना जाता है। जब चंद्रमा दोस्तों पृथ्वी से सबसे अधिक दूरी पर होता है उसको बोलते हैं, बिल्कुल सही है, अप भू इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी कि right answer is option third हो जाएगा इसका भी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए भारत के निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सिस्मोमीटर उपकरण का उपयोग निम्नलिखित में से किसके मापने के लिए किया जाता है?
बिल्कुल सही है दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ज्वालामुखीय विस्फोट के भूकंपीय तरंगों को और भूतल की गति को, यानी कि इसमें राइट आंसर दोस्तों फोर होएगा। ऑप्शन ए एंड बी दोनों करेक्ट रहेंगे, तो option right answer is D. अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किसे दिल्ली संधि के रूप में जाना जाता है? तो दिल्ली संधि के रूप में दोस्तों लियाकत नेहरू संधि और गांधी इरविन संधि दोनों को जाना जाता है, तो right answer is both, option third यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित धातु में से कौन प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाया जाता है? तो इन तीनों में से तो नहीं है कोई भी, तो नन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई नहीं इज़ द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन आता है, यदि राष्ट्रपति आपातकाल घोषित करते हैं तो इस घोषणा के संसद द्वारा के भीतर अनुमोदित किया जाना चाहिए, यानी कि कितने समय के में दोस्तों ये अनुमोदित किया जाना चाहिए? तो ये विद इन वन मंथ, एक महीने के अंदर अंदर, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि कौन सा महासागर प्रसिद्ध रूप से हेरिंग तालाब के रूप में जाना जाता है? तो कौन सा महासागर प्रसिद्ध रूप से हेरिंग तालाब के रूप में जाना जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अटलांटिक ओशियन, यानी कि right answer is option A, Atlantic Ocean यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी तट यानी अटलांटिक महासागर दोस्तों बहुतायत में हेरिंग मछली की निवास स्थान है। ये हेरिंग दोस्तों एक मछली का नाम है, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो ध्यान से देखिएगा, मैंने नहीं है पूछा है। तो देखिए शिव थापर जो यहाँ पे लिखा है, शिव थापा ये फुटबॉल से संबंधित खिलाड़ी नहीं है, ये मुक्केबाजी यानी कि बॉक्सिंग से संबंधित है, है ना। तो ये इंडियन बॉक्सर है ये, फ्रॉम कहाँ से? आसाम, गुवाहाटी से। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इनमें से कौन सा सही नहीं है, नॉट करेक्ट, तो ऑप्शन यहाँ पर सेकंड राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये मुक्केबाज है दोस्तों, ये भी आप लोगों को याद रखना है। दूध के विशिष्ट गुरुत्व को कैसे माप सकते हैं, यानी कि how can measure the specific gravity of milk, तो ये कैसे माप सकते हैं दोस्तों? एरोमीटर से। ठीक है, यानी कि right answer is option third यहाँ पर सही उत्तर होगा। नेक्स्ट आता है, इनमें से किसे चिकित्सा शिक्षा के लिए आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया जाएगा?
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा भाई? Narendra Modi. Right answer is option four, Narendra Modi इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बच्चों में प्रोटीन की कमी के कारण होने वाली बीमारी को कहा जाता है। तो ये बीमारी दोस्तों कवास कवासियोकर कहा जाता है, यानी कि right answer is option A. तो ये आप लोगों को याद रखना है। राज्यों में लोकसभा सीटों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही नहीं है? आपको बताना है आ, कौन सा पेयर इनमें से सही नहीं है। ठीक है, लोकसभा सीट्स के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर देखिए हरियाणा में लोकसभा की दस सीटें हैं, बिल्कुल सही है। महाराष्ट्र में फोर्टी एट है, केरल में ट्वेंटी है, बट बिहार में दोस्तों फोर्टी टू नहीं है, बिहार में चालीस है, फोर्टी है। तो राइट आंसर यहाँ पर बिहार का चालीस होगा और यहाँ पे बयालीस लिखा है, तो ये वाला सही नहीं होगा। तो राइट आंसर इज ऑप्शन फोर. अगला क्वेश्चन आता है आपका, हाल ही में किस देश ने सैन्य अभ्यास कवाकज 2020 की मेजबानी की, जो हाल ही में खबरों में देखा गया था? तो वैसे तो काफ़ी पुराना हो गया है, बट क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि रशिया से रिलेटेड है, रूस इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, है ना। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन भारत की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी? तो भारत की पहली मुख्य न्यायाधीश थी लीला सेठ। अगर पूछा जाता आपसे कि पहली आ, सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीश कौन थी, तो वो दोस्तों आपका हो जाता फातिमा बीवी। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका थर्ड हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है कि भारत में कच्छ का रण क्यों प्रसिद्ध है? कच्छ का रण क्यों प्रसिद्ध है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ज्वार और भाटा के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है कि ताजमहल निम्नलिखित में से किस आ, स्थापित शैली का प्रतिनिधित्व करता है? तो ये ऑल दी अबव उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, और फ्रांसीसी, इस्लामिक और तुर्की सभी सही हैं, तो right answer is option four. Next आता है कि निम्न में से कौन सा रसायन शास्त्र में खोज के बारे में सही है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों जो सही आंसर होएगा वह आपका बिल्कुल सही है, ऑल आर करेक्ट होगा राइट आंसर इसका भी। क्वेश्चन आता है युवा दिवस पहली बार कब मनाया गया था? तो युवा दिवस पहली बार दोस्तों 1985 में मनाया गया था, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। स्टेनलेस स्टील में आमतौर पर लगभग 14% क्या होता है दोस्तों?
तो स्टेनलेस स्टील जो होती है वो दोस्तों मिक्सचर होती है किस एलिमेंट्स का? उसमें क्रोमियम होता है, निकल होता है, सिलिकॉन होता है, एल्युमिनियम होता है, है ना, और कार्बन होता है। बट इसमें पूछा गया है कि 14% के लगभग कौन सा होता है, तो वो आपका क्रोमियम हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर इज ऑप्शन 4। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्रिकेटर बाबर आजम किस देश का है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। बाबर आजम जो क्रिकेटर है ये पाकिस्तान से है, तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। क्वेश्चन आता है, गर्म पानी अभ्यारण्य में स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये असम में, दीफू असम में स्थित है, तो राइट आंसर इज आपका सेकंड। निम्नलिखित में से कौन सी नवीनतम सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है? तो नवीनतम यहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन बताना है, ठीक है। Latest Indus valley civilization is Dholavira, ठीक है, तो right answer is option first. देखिए धोलावीरा नवीनतम सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है। इस साइट की जो खोज हुई है वो 1967 से 68 में जेपी जोशी ने की थी। तो धोलावीरा गुजरात में, गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। उस ग्रंथि का नाम बताइए जो अन्य अतः स्रावित ग्रंथियों के कार्यों को नियंत्रित करती है, तो वो आपकी कौन सी हो जाएगी दोस्तों? पिट्यूटरी ग्लैंड। तो right answer is option 4। Question है, टांका लगाने वाले धातु के टुकड़ों में उपयोग किए जाने वाले सोल्डर में कि, आ, किसी भी मिश्र धातु होती है, यानी कि किसकी मिश्र धातु होती है? तो ये दोस्तों जो होती है ना, ये टिन और लेड की होती है, तो right answer is option second हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट आते हैं, कार बैटरी में किस इलेक्ट् इलेक्ट्रोलाइट पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो ये आपका हो जाएगा सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है ना, तो right answer is second, sulphuric acid आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट आता है, अंग्रेजी खक ने बारहवां शक्ति भट्ट फर्स्ट बुक प्राइज जीता, तो ये आपका हो जाएगा Tony Joseph, right answer is option third, ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है, बंगाली लघु कहानी हंग हंगी स्टोन किसने लिखी है? हंगरी स्टोन किसने लिखी है? तो ये हंगरी स्टोन कहानी जो है ये लिखी है रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका 4 हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आता है कि भरतनाट्यम इनमें से किस स्थान से उत्पन्न हुआ है?
तो भरतनाट्यम इनमें से दोस्तों किस स्थान से उत्पन्न हुआ है? देखिए गाइज इसमें ना कोई भी सही आंसर नहीं है, ठीक है। Bharatanatyam is a major Hindu form of Indian classical dance जो कि ओरिजिनेट हुआ है दोस्तों तमिलनाडु से, और इसमें ऑप्शन में तमिलनाडु नहीं है, तो right answer is option D हो जाएगा, Tamil Nadu is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। ऑलराइट, नेक्स्ट आता है इनमें से किस वेद, अ, से गीत संगीत को, अ, नाट्य वेद में शामिल किया गया था? जरा बताइएगा इस क्वेश्चन का। तो सामवेद दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर सामवेद, ठीक है। चलिए जी, अगला क्वेश्चन आता है कि कश्मीर की घाटी किन दो पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है? कश्मीर की जो घाटी है वो किन दो पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है? तो महान हिमालय और पीर पंजाल के बीच स्थित है। तो राइट आंसर इज सेकंड, ये आप लोगों को याद रखना है। भारत के निम्नलिखित द्वीपों में से किसका उद्गम ज्वालामुखी से हुआ है? तो ये आपका बैरेन द्वीप हो जाएगा, यानी कि option first is the right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा जल जलाशय चंबल नदी पर बनाया गया है? जल जलाशय चंबल नदी पर बनाया गया है, तो राणा प्रताप सागर दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, Rana Pratap Sagar is the right answer. Next आता है, निम्नलिखित पर्यावरण, अ, विदों में से किसे जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है दोस्तों राजेंद्र सिंह को, यानी कि राइट आंसर इज सेकंड, ये आप लोगों को याद रखना है। भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस किस राष्ट्रीय नेता की स्मृति में मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल, यानी कि थर्ड आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है, गोल्ड एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका इंदौर में, ठीक है, इंदौर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है, भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक के रूप में जाना जाता है विजय भटकर को, यानी कि यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों आपका सेकंड होने वाला है करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? तो पोलो टीम में चार खिलाड़ी होते हैं, ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, संध्या अग्रवाल निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ी है? संध्या अग्रवाल दोस्तों क्रिकेट खेल से जुड़ी हुई है, तो right answer is option second, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका, ऐशबाग स्टेडियम किस शहर में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों कहाँ पर आपका? भोपाल में, ठीक है, Bhopal is the right answer. अगला क्वेश्चन है, 1993 में राष्ट्रपति द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद के तहत मानव अधिकार संरक्षण अध्यादेश जारी किया था? तो ये आपका किया था दोस्तों आर्टिकल 123, आर्टिकल 123 is the right answer. Madhya Pradesh में मुद्रा प्रिंटिंग प्रेस कहाँ है? मध्य प्रदेश में मुद्रा प्रिंटिंग प्रेस है आपका देवास में। तो राइट आंसर इज आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। बिखरे मोती के लेखक कौन है? दोस्तों बिखरे आ, मोती के लेखक कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है, बिखरे मोती के लेखक हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेदोमीटर का उपयोग मापने के लिए किया जाता है। फेदोमीटर का उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? तो महासागर की गहराई को मापने के लिए किया जाता है, ये आप लोगों को याद रखना है। विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट द्वारा जारी किया गया है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही आंसर होगा। विलियम बेंटिक द्वारा सती प्रणाली को किस वर्ष में समाप्त कर दिया गया था? तो ये 1829 में दोस्तों समाप्त कर दिया गया था। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन है, खुसरू किस मुगल सम्राट का पुत्र था? तो ये था दोस्तों जहांगीर का पुत्र, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किसे दुनिया के कॉफी बंदरगाह के रूप में जाना जाता है? तो ये जाना जाता है दोस्तों सेंटोस, यानी कि second is the right answer. Next question है, इसरो ने मिट्टी के निर्माण के आ, लिए पेटेंट प्राप्त किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मून, चंद्रमा is the right answer. Next है, अजीत जोगी जिस जिनका निधन हो गया, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ के, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपको ऑप्शन सेकंड हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं, और प्लीज़ यार सेशन को ना लाइक कर दिया करें, अगर आपको क्वेश्चंस की जो सीरीज है पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक जरूर कर, कर दिया करें। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है।
बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.